भाई इंसान हो, इंसान ही रहो। कभी भी भगवान से कंपेयर करने की ज़रूरत नहीं है। सीता माता सीता माता का नाम लेके आप क्या बोलना चाहती हैं? मैं यहाँ पे साफ़ बार बार भाई हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करती हूँ, जितने भी यहाँ पे व्लॉगर्स हैं, चाहे वो मेल व्लॉगर्स हैं, चाहे फीमेल व्लॉगर्स हैं, सोशल मीडिया पे घर का रहता आप लोग फैलाते हो, कंट्रोवर्सी यहाँ पे आके करते हो और फिर सीता माता को ले आते हो बीच में। भाई नॉर्मल इंसान हो, ठीक है, और सीता माता को बीच में ना लाओ, बार बार मैं ये कहना चाहती हूँ। So friends, welcome to my channel. कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग बढ़िया होंगे। और काफी लोग वेट कर रहे थे मेरे वीडियो का, हालांकि आज मैं थोड़ा लेट हो गई, कुछ चीजों में बिजी थी। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। और कुछ टाइम, कुछ देर पहले ही जो देवरानी जेठानी, देवरानी का तो वीडियो आ गया था और जो जेठानी जी है उनका भी वीडियो अभी अभी आया है। कुछ चीजों पे जो पिछले वीडियो पे है ना, काफी लोगों ने वो चीजें बोली थी कि आपने जब सास ने सिंदूर लगाया तो वो क्यों नहीं दिखाया। इनफैक्ट वो चीज मैंने भी अपनी वीडियो से बोला था। तो इस चैनल पे ना जो सही चीज होती है वो सही बोली जाएगी, जो गलत होती है, और एक को सपोर्ट नहीं, जो मुझे सपोर्ट, जो मुझे सही लगेगा मैं उसको सपोर्ट करती हूँ, ठीक है। जहां पे जो मुझे गलत लगेगा मैं उसको गलत बोलती हूँ। जब कामिनी ने कमेंट पिन किया था उसको मैंने गलत बोला कि आप किसी को टारगेट कर रहे हो, हालांकि बाद में वो कमेंट चेंज कर दिया गया था। कल वाला वीडियो जिसने नहीं देखा है जरूर देख लीजिए। तो चलिए मैं बात करती हूँ बहुत जो अभी कामी इनका, पहले मैं जो देवरानी जी हैं, ठीक है, उनके वीडियो पे आती हूँ और उनका टाइटल पढ़ते हैं। और आप लोगों को वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब तो करके ही जाइएगा, ठीक है। देखिए मैं ना बहुत पहले से इन दोनों देवरानी जेठानी को नहीं देख रही हूँ ऑनेस्टली, ठीक है, लेकिन बहुत सारे सब्सक्राइबर्स हैं जो इनके काफी टाइम से वीडियोस देख रहे हैं। वो लोग ये कहते हैं कि ये हमेशा पोक करती थी जो देवरानी जी हैं अपनी वीडियोस में आके, ठीक है, बोलती थी इनडायरेक्टली। कुछ वीडियोस इन्होंने, मतलब अभी आज के टाइम पे कुछ वीडियोस पब्लिक थे जो प्राइवेट कर दिए गए, जहां पे खुलेआम इन्होंने जो जेठानी जी है उनके लिए ये सब चीजें बोली हैं, ठीक है, चाहे वो कि ये सब इनका घर, इस, इस घर पे सब कुछ मेरा है, ऐसा कुछ था जो मेरे पास एक नहीं, मेरे पास बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे। तो मैं यहाँ पे ये एक चीज कहना चाहती हूँ कि मैं जब तक चीजें नहीं जो देखती हूँ ना वीडियो पे, उसके आधार पे ही बोलती हूँ। अब आज ठीक है, मैं आप लोगों को ज्यादा कुछ पता है, लेकिन मैं जो रिसेंट वीडियोस आ रही है उस पर मैं रिएक्शन देती हूँ, ठीक है। और आज खुद वीडियो में जो आ, मैं यहाँ पे मानना चाहती हूँ, मैं बिल्कुल कहूंगी कि कंट्रोवर्सी के बाद कुछ चीजें बोली नहीं जा रही थी, ठीक है। मैं बिल्कुल मानती हूँ कि आप कंट्रोवर्सी नहीं चाहते थे, जो मैं अगर देवरानी जी की बात करूं, लेकिन कथनी करनी में क्या सिमिलैरिटी है, क्या वो चीजें सेम है? अगर आप चाहते नहीं कंट्रोवर्सी, लेकिन जो आप वीडियोस में दिखा रहे हो किस तरह से कौन सी चीज एकदम से कट कर दे रहे हो, कौन सी चीज नहीं दिखा रहे हो, और ये मैं सिर्फ एक को नहीं कहूंगी, मेरा ये जो क्वेश्चन है हमेशा दोनों को रहता है यहाँ पे कंट्रोवर्सी दोनों देवरानी जेठानी कर रही हैं, ठीक है? हम किसी एक को ब्लेम नहीं कर सकते हैं, चाहे वो उधर देवरानी हो चाहे उधर वो जेठानी हो। जेठानी जी ने आज क्लियर किया है, भाई जो पुराने घाव होते हैं ना इतने आसानी से मिटते नहीं है। मैं यहाँ पे सिर्फ इसलिए नहीं है कि ये सिर्फ और सिर्फ कंटेंट है, मैंने यहाँ पे आके वीडियो बना लिया। This is my life. उनके साथ एक्चुअली में हुआ है, जिस पे बीतती है ना वो बहुत अच्छे से सोचता है, समझता है, ठीक है। और कम्युनिटी छप जाती है, मुझे समझ नहीं आता उसी टाइम क्यों छपती है जब जेठानी जी हॉस्पिटल गई थी, ठीक है। आप बोलते हो कि मैं कंट्रोवर्सी नहीं चाहती हूँ, आपने अपनी वीडियो में ये क्यों नहीं बोला कि भैया भाभी हॉस्पिटल गए हैं? आप चाहती तो उसी टाइम क्लैरिटी हो जाती। लोग वहां पे आके गालियां दे रहे हैं, गालियां कौन पढ़वा रहा है? आप लोग मिसलीडिंग इंफॉर्मेशन देते हो, आप लोग कंप्लीट इंफॉर्मेशन नहीं देते हो, आप लोग कमेंट्स पिन करते हो, आप लोग इस तरह की चीजें बोलते हो, ठीक है। तो मैं यहाँ पे सबसे पहले कहना चाहती हूँ, आप लोग सोशल मीडिया पे खुद चीजें लेके आते हो, ठीक है, तो प्लीज ये सब चीजें देखिए। चलिए मैं वीडियो स्टार्ट करती हूँ। पहले मैं बात कर लेती हूँ, इनका टाइटल है मुझे बार बार कंट्रोवर्सी करने के लिए पोक किया जा रहा है, कितने पैसों में खरीदा रिएक्शन चैनल। अच्छा, अक्सर ये चीजें सुनी जाती है ना, रिएक्शन चैनल को खरीद लिया, फलाने धमाके ने खरीद लिया, अच्छा ये इसके फेवर में बोल रहा है तो इसने तो खरीदा हुआ है। अरे ये अभी की बात नहीं है, आप देख लीजिए, अभी इससे पहले लखनीत फैमिली, ठीक है, मैंने लखन को सपोर्ट किया, ठीक है। उससे पहले आप देख लीजिए वहां हिमाचली सिस्टर्स और अंकुश अग्निहोत्री, अंकुश अग्निहोत्री को सपोर्ट किया। तो कई बार इवन लोगों ने ये बोला कि आपने ये पेड रिएक्शन चैनल्स हैं, ये खरीदे हुए रिएक्शन चैनल्स हैं, और इवन कुछ मतलब अगर आप Sach ka Sath दो, ठीक है, जो आपको सही लग रहा है अकॉर्डिंग टू वीडियोस, यहाँ पे आके बोलो, तो काफी लोग बोल देते हैं। इतने रिएक्शन चैनल्स हैं, सबकी भैया इंडिपेंडेंस है, सब आ, उनको दिया है कॉन्स्टिट्यूशन ने राइट कि फ्रीडम ऑफ स्पीच है, जो उनको पॉइंट ऑफ व्यू है वो अपना रखते हैं, ठीक है। तो ये चीज तो आए दिन रिएक्शन चैनल्स वाले कहते हैं ना कि यूज टू हो जाते हैं कि सुनने में, लेकिन as far as my channel is concern, मैं यहाँ पे सही को सही, गलत को गलत बोलने की हिम्मत रखती हूँ, ठीक है, मैं डरती नहीं हूँ। और इसी वजह से देखिए हमें ट्रोलर्स भी मिलते हैं, हमें ट्रोल भी किया जाता है, ठीक है। और चलिए मैं वीडियो की, ज़्यादा बड़ा वीडियो हो जाएगा, पहले वीडियो के बारे में बात करती हूँ। तो रिएक्शन चैनल्स को ना कोई खरीद नहीं सकता। आज इन्होंने ये चीज़ें क्लियर करी हैं कि रिएक्शन चैनल्स को पहले मैंने, मेरे को बोला पति को खरीद लिया, बच्चे को खरीद लिया, सास ससुर को खरीद लिया, तो <coughs> रिएक्शन चैनल्स को भी खरीद लिया। तो मुझे जहाँ तक लगता है जितने भी रिएक्शन चैनल्स हैं सब अपना काम कर रहे हैं, ठीक है, जिसको जो सही लगता है उसको सही बोलते हैं। मैं यहाँ पे जब जो मुझे सही लगेगा मैं उसको सही बोलूंगी और दुनिया की कोई ताकत मुझे रोक नहीं सकती। अगर मुझे निकी सही है तो मैं उनको सही बोलूंगी, जहां पे वो गलत है मैं उनको गलत बोलूंगी। अगर मुझे कामिनी सही लग रही है तो मैं उसको कामिनी को सही बोलूंगी, अगर कामिनी गलत है तो मैं उसको गलत बोलूंगी, ठीक है। खैर आज की वीडियो में इनकी एडिटिंग हो रही है, ट्रेन में बैठी है ये, लेकिन बार बार यही चीज़ क्योंकि हो सकता है इनका नेक्स्ट वीडियो में ये दिखाएं जाने का सीन कि ये चली गई हैं। हालांकि आज की वीडियो में यही बोल रही थी कि इतनी सारी टेंशन हैं, हमारी जो टिकट्स हैं वो कंफर्म नहीं हुई है, ठीक है? तो जिस तरह से भी अभी लोग जा रहे हैं I don't know लेकिन एडिटिंग के जिस तरह से वॉइस ओवर था, उसमें लग रहा था कि ये ट्रैवल कर रही हैं ऑन मतलब जर्नी के बीच में ही, या फिर ट्रेन में है, या गाड़ी में है, जहाँ पे भी है ये, वहीं से बैठ के कर रही हैं। कुछ लोगों ने बोला आप फ़्लाइट से जा सकती हैं, कुछ लोगों ने बोला पूरी वीडियो में आप यही बोल रहे हो कि हमारी हुई नहीं टिकट, हम जा नहीं पाएँगे, जा नहीं पाएँगे। तो इन्होंने बोला है कि फ़्लाइट से मेरी सासू माँ नहीं जा सकती है। चलिए ठीक है, एक एज होती है, हर कोई कंफर्टेबल नहीं होता है, तो हो सकता है चले गए हैं डेफिनेटली। ये वॉइस ओवर है और ये पुराना वीडियो है, ठीक है। और आज इन्होंने कुछ चीज़ें क्लियर करी हैं। ये चीज़ें <coughs> कि मुझे कोई पोक कर रहा है, अब ये पोक करने वाली चीज़ें कहाँ से आई हैं आपको याद होगा, कल जो कम <coughs> जो कामिनी जी का वीडियो आया था, कामिनी जी का वीडियो था कि जिम्मेदारियों में मैं या मेरी तबीयत अड़चन नहीं आएगी, तो इस चीज़ का जवाब यहाँ से दिया गया है। अगर मैं कामिनी जी की उस स्टेटमेंट की बात करूं, ठीक है, तो जो लोग कह रहे हैं कि उन्होंने ये सब क्यों बोला, आज की वीडियो अभी कामिनी जी की आ गई है। इनफैक्ट मैं उनकी वीडियो का वेट कर रही थी। उन्होंने बोला मैं चीज़ें सोचती हूँ, समझती हूँ, महसूस करती हूँ, तब मैं यहाँ पे आके बोलती हूँ, ठीक है, किसी के साथ क्या चीज़ें चल रही हैं उस, तो बिल्कुल उनकी जो स्टेटमेंट है कि सोच समझ के ही मैंने ये सब चीज़ें बोली हैं। तो वो कम्युनिटी उस टाइम पे ही क्यों आई थी जब वो आ, उस टाइम हॉस्पिटल में एडमिट थी, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे ये चीज़ भी आ सकती है, मैंने ये नहीं बोला कि वहाँ पे हस्बैंड और कामिनी जी हॉस्पिटल में एडमिट थे, हालांकि उनकी हॉस्पिटल में व्लॉगिंग करें तो मुश्किल, उन्होंने व्लॉगिंग करी तो कुछ लोगों का कहना था कि देखो हॉस्पिटल में व्लॉगिंग कर रही है। मैं हमेशा से देखिए इस चीज़ के अगेंस्ट हूँ, आप हॉस्पिटल में जाके जो लोग भी व्लॉगर्स व्लॉगिंग करते हैं ये चीज़ अच्छी नहीं लगती है। इनफैक्ट आप लोगों के पास बहुत चीज़ें कंटेंट है, लेकिन क्योंकि यहाँ पे लोग प्रूफ मांगते हैं तो इसलिए इन्होंने ये चीज़ क्लियर करने के लिए, क्योंकि बार बार प्रूफ मांगे जाते हैं हर चीज़ के, तभी इन्होंने अपने हस्बैंड से बोला कि थोड़ा सा शूट करो लोगों को प्रूफ करने के लिए, वरना लोग बोलेंगे कि आपका कोई सबूत दो, सबूत दो, ठीक है। तो उस दौरान इनकी फैमिली से, मतलब जैसे उनकी सिचुएशन आपने देखी, फैमिली से यहाँ से किसी ने भी कोई खा, ख, मतलब खोज खबर नहीं ली क्या हुआ है। उसके बाद भी वो आपने देखा होगा यहाँ लगी हुई थी, उसके बाद भी she was preparing paratha, ठीक है। आसान नहीं होता है जिसके लगी हो ड्रिप, आप खुद सोचिए। तो उस टाइम पे ये चीज़ हम लोग भी उठा सकते थे ना कि उसकी किसी ने हेल्प नहीं करी, पूरी फैमिली कहाँ पे, इतना तो होना चाहिए ना, इतना तो मतलब हार्ट होता है यार कि देखो उसकी सिचुएशन क्या है, ठीक है। लेकिन आज इन्होंने टारगेट किया है कि मुझे पोक किया जा रहा है। अच्छा, कुछ कमेंट्स में ये रिप्लाई कर रही हैं और इन्होंने ये चीज़ भी बोली है कि बीस दिन से मैं कुछ नेगेटिविटी नहीं कर रही हूँ, ठीक है। तो आप कहीं ना कहीं ये मानती है कि उसके पहले जो कंट्रोवर्सी हुई, जिस तरह की भी आप वीडियोस में सामने वाले को चाहे टॉन्टबाजी के थ्रू कहीं ना कहीं आप पोक करती थी, आपने आज ही खुद मानी है, बीस दिन से आप नहीं कर रही हैं, चलिए मैं इस चीज़ को मान लेती हूँ, लेकिन वीडियो में आप नॉर्मल, मैंने ये चीज़ बोली है इनके वीडियोस अच्छे हैं, बीच में नॉर्मल वीडियोस बना रही हूँ, लेकिन कहीं ना कहीं जो पूरी इन्फॉर्मेशन ना देना, कुछ चीज़ें वीडियो में ना दिखाना, और ये दोनों के लिए ही है, ठीक है। खैर उस चीज़ की उन्होंने आज क्लैरिफिकेशन कामिनी जी ने दी है कि सासू माँ को तो मेरे को मैं दिखाती ही नहीं थी काफ़ी टाइम से, मैं सिर्फ़ अपने बच्चे को, अपने को और अपने हस्बैंड को दिखा रही हूँ, ठीक है? आपको पता होगा जब गाँव वाली शादी थी, उससे पहले से इन्होंने ये चीज़ें बोल दी थी, ठीक है? उनकी वीडियो पे मैं आऊँगी हो सकता है मेरा एक सेपरेट वीडियो पे लेकर आऊँ, लेकिन अभी इनकी वीडियो की बात कर लेती हूँ तो इन्होंने कुछ चीज़ें जब जिस तरह के कमेंट्स आप पिन कर रहे हो, आज आपने एक कमेंट पिन किया है भेदभाव वाला, अब उस कमेंट से आप किसको टारगेट कर रहे हो, कौन भेदभाव कर रहा है बच्चों में, ठीक है? तो ये दिमाग से ना आप लोग खेलते हो, सब्सक्राइबर्स के दिमाग में आप लोग चीज़ें डालते हो, तो ये सब चीज़ें बंद करिए। कामिनी जी ने कभी धनुआ को मना नहीं किया कि वो नीचे ना जाए, वो हमेशा दिखता है रूम में खेलते हुए बच्चा, और वो धनवी भी दिखती है, तो इस तरह की चीज़ों को एंकरेज ना करा जाए, ठीक है? आ, बाकी यस, अगर आज मैं बात करूं कामिनी जी का वीडियो, चलिए उसकी भी थोड़ी मैं बात कर लेती हूँ। हालांकि मैंने सोचा है कि मैं एक सेपरेट वीडियो उनकी वीडियो पे लाऊंगी। आज उनका जो थंबनेल था ना, वो थंबनेल बहुत अच्छा लगा, ठीक है, जिसमें आप देख सकते हैं कि ससुर जी ससुर जी इनकी वीडियो में दिखते हैं आशीर्वाद देते हुए, कल आपने देखा ही था, ठीक है। तो <clears throat> सच्चे लोगों पर लगे झूठे आरोपों का घाव इतनी जल्दी नहीं भरता है, किसी भी चीज़ का दुख खत्म या कम होने में टाइम लगता है। ये सब करने के पीछे का कारण जान आप भी सहमत होंगे। तो आज की वीडियो में इनकी स्टार्टिंग हुई है कुछ इस प्रकार से कि सब लोग जा रहे हैं। ऑफकोर्स पता है सबको कि वो नानी जी के रिचुअल्स गाँव में होने हैं, प्लस ननद की लड़की की शादी है। खैर जा रहे हैं, मौसी जी भी आई हैं, मौसी जी की बेटी प्रीति है, उसको रोक लिया गया है। अच्छा, इस दौरान कामिनी जी का बहुत अच्छा जेस्चर था अपनी तरफ से, उन्होंने मौसी जी के पाँव छुए, वो चीज़ मुझे बहुत अच्छी लगी, ठीक है। इन्होंने स्टार्टिंग में वीडियो में यही बोला, लोग जो बोल रहे हैं ना कि आपने ये नहीं दिखाया, ये एलिगेशन सासू माँ को सिंदूर लगा जब लगा रही थी, इन्होंने वो चीज़ क्लियर करी है कि मैंने बहुत पहले से बोल दिया था मेरी वीडियो में मेरे हस्बैंड, मैं और आ, मेरा बच्चा ही दिखेगा आपको, ठीक है, कोई नहीं दिखेगा। तो कोई मतलब सासू माँ को रिलेटेड और देवर देवरानी उनके रिलेटेड ही इन्होंने बोला है, तो इसलिए मैं नहीं दिखा रही हूँ। और जो चीज़ें मैं बोली है, काफ़ी चीज़ें देखिए जो चल रही है ना दिमाग में, बहुत पहले की आसान नहीं होती है। इतनी सारी जो Controversy के दौरान इनके जो मदर फादर के लिए जो चीज़ें हुई हैं, उनके फादर को क्या ट्रीटमेंट मिला शादी में, है ना, वो चीज़ें आसान नहीं है भूलना। तो उन चीज़ों का असर है और उस घर में वो रह रही हैं। तो इनका ये बोलना कि मैं महसूस करके सोच समझ के यहाँ पे बोलती हूँ, ठीक है, वो मेरे ख्याल से जिम्मेदारी में अड़चन वाली बात बोल रही हैं। जो लोग कह रहे हैं कि आपने खुद पे क्यों ली है चीज़ें, जो इंसान रहता है, ठीक है, पूरे दिन रहता है साथ में, वो चीज़ें क्या क्या फेस कर रहा है, क्या क्या चीज़ें सुन रहा है, उसका ये रिजल्ट होता है। और उसी टाइम पे वो कम्युनिटी क्यों लगाई गई थी, मैं बार बार यही क्वेश्चन करती हूँ, ठीक है। मैं मान लेती हूँ, चलिए आपने बहुत सारी इनकी इस टाइम सिचुएशन, क्योंकि वहाँ पे भी चीज़ें करनी है, इनके बाबा जी की भी तबीयत ठीक नहीं है, ठीक है, लेकिन एक टाइमिंग उसी टाइम क्यों लगाई कम्युनिटी, इसलिए लोगों में ये चीज़ मैं आज बोल रही हूँ। तो इनकी वीडियो में अच्छा अच्छा लगा आज सबसे अच्छी चीज़ कि सासू माँ के पैर छूने के लिए कामिनी जी गई। एक सीन में ऐसा दिख रहा है कि जब जो बाबा अपने ससुर ससुर के पैर छू रही हैं, ससुर ने आशीर्वाद दिया है, लेकिन उस टाइम उस टाइम पे जो सासू माँ है वो एकदम से जाते हुए दिख रही हैं, ठीक है? लेकिन फिर से कामिनी जी ने कोशिश करी, बाद में दोबारा से सासू माँ के पैर छूते हुए दिख रही हैं उनका आशीर्वाद। अब पता नहीं मुझे क्योंकि जितना दिखाया है बस ऐसे हाथ मतलब वो आशीर्वाद ले रही हैं, ठीक है? तो यहाँ पे इनकी तरफ़ से तो भाई पॉजिटिविटी मैं कहूँगी, वो वहाँ पूजा में भी बैठी, ठीक है, छठ पूजा में भी गई, यहाँ पे अपनी तरफ़ से सासू माँ और ससुर जी के पाँव भी छुए। तो कहीं से भी आज की वीडियो में उल्टा मुझे समझ नहीं आ रहा था कि उस टाइम सासू माँ क्यों उधर चली गई, उनको उनको आशीर्वाद देना चाहिए था। दोनों बहुएँ, दोनों बेटे आपके लिए बराबर हैं, ठीक है, इस टाइम उनके भी मन में काफ़ी चीज़ें चल रही हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये चीज़ें क्लियर, उसके बाद जब चले गए तो फिर ये अपनी नॉर्मल, अब कुछ लोग देखिए वो नीचे उनके कमरे में आ गई, टीवी वगैरह चला लिया और मूवी वगैरह देख रहे हैं तो उसमें भी लोग कि कैसे आके हंस रही है, देखो सब चले गए, कैसे बेड पे बैठी है। उनकी आज एनिवर्सरी भी है, तो मैं सबसे पहले कॉन्ग्रेचुलेशंस भी देना चाहती हूँ दोनों अजीत को और कामिनी जी को उनकी एनिवर्सरी पे, ठीक है। तो उस पर भी लोगों के कमेंट आना शुरू हो गए, देखो कैसे उनके घर पे आ गई, उनके कमरे में आ गई, ऐसे बैठी है। तो लोग इस चीज़ को भी देखिए आप कितने, मतलब यार वो भी तो उनका ही घर है ना, किस तरह से बेड पे। अब आप सोचिए वहाँ पे ऊपर इनका इतना कंस्ट्रक्शन का काम चल, कंस्ट्रक्शन मतलब वो जो इंटीरियर का काम चल रहा है, प्लस इनकी ननद भी है, तो ये इस फ्लोर पे इसी वजह से रुकी होंगी। इस पे भी लोगों ने तरह तरह के कमेंट्स लिखने शुरू कर दिए हैं। तो ये है इनका आज का वीडियो। बाकी इन्होंने क्लियर किया है कि इतनी जल्दी चीज़ें नहीं भुलाई जा सकती हैं, जो चीज़ें हुई हैं। अगर सिर्फ मेरे लिए कंटेंट होता तो डाल के चलो कंटेंट अब डाल दिया, अब सब चीज़ें ख़त्म। दिमाग में बहुत चीज़ें चल रही हैं, ठीक है, और जो चीज़ें देख रहा है इंसान, रह रहा है, उसके आधार पे ही अपने शब्द बोलता है। तो फ्रेंड्स मैं तो देखिए जो मुझे सही लगता है मैं उसको सपोर्ट करती हूँ। और यहाँ पे रिएक्शन चैनल्स को कोई खरीदने की, जैसे खुद निक्की ने बोला है, भाई मुझे नहीं समझ आता, मैंने कभी किसी को ऐसे कांटेक्ट खुद इंस्टाग्राम पे नहीं किया है, ठीक है। लोग करते हैं कई बार रिएक्शन चैनल से खुद बात करने की लोग कोशिश भी करते हैं, हम्म। तो मैं यहाँ पे ये भी चीज़ें कहना चाहती हूँ, मैं यहाँ वीडियोस के आधार पे रिएक्शन देती हूँ, जो मुझे सही लगेगा उसको मैं सही बोलूँगी, जो चीज़ मुझे गलत लगेगी मैं गलत बोलूँगी, ठीक है। और राइट टू फ्रीडम है, हम लोग <laughs> बिल्कुल फ्रीडम ऑफ स्पीच है, सॉरी, हम लोग जब जो चीज़ सही होगी उसको सही बोलेंगे और गलत को गलत बोला जाएगा। तो ये है मेरा आज का वीडियो। और अक्सर ऐसा होता है रिएक्शन चैनल्स को खरीदा तो वो देखिए उन्होंने क्लियर किया है कि काश मैं इतनी अंबानी बन जाऊँ कि मैं खरीद लूँ, ठीक है, तो ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन पता नहीं कुछ रिएक्शन चैनल्स जो शायद मैं किसी पर्टिकुलर, बहुत सारे ऐसे रिएक्शन चैनल्स हैं जो हो सकता है पेड रिएक्शन चैनल्स होते हैं जिनकी वजह से हर रिएक्शन चैनल को गलत समझ लिया जाता है, ठीक है। तो ऐसा नहीं है, यहाँ पे हर इंसान अपना काम कर रहा है, अपना पॉइंट ऑफ व्यू अपने चैनल के थ्रू रखता है। तो रिएक्शन चैनल्स की वजह से काफ़ी लोग हैं जो देखे जा रहे हैं इनफैक्ट आज के टाइम पे, राइट। तो चलिए फ्रेंड्स, खुद अपने घर की चीज़ें लाते हो, यहाँ पे कॉन्ट्रोवर्सी करते हो और फिर यहाँ पे आके ना प्लीज़ सबसे पहले तो मैंने यही बोला है कि सीता माता को बीच में मत लाओ, आम इंसान हो, आम इंसान ही रहो, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय। एक और वीडियो आएगा, बाय बाय।